Hello friends, welcome to BankNiftypathshala. दोस्तों, BANKNIFTY pathshala की एक और वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के दिन हम यहाँ पर देखेंगे BANKNIFTY का एक ब्रॉड व्यू और इंट्राडे व्यू, यानी जो पोजिशनल बनाना चाहते हैं ट्रेड, वीकली एनालिसिस, पूरी टेक्निकल एनालिसिस करेंगे पूरी। यहाँ पर देखेंगे क्या मार्केट सपोर्ट बना रहा है, क्या रेजिस्टेंस बना रहा है और नेक्स्ट वीक के हम लोग ट्रेड यहाँ पर किस तरह से इनिशिएट कर सकते हैं। एक पहले देखते हैं सबसे पहले ब्रॉड व्यू, ताकि जो पोजिशनल ट्रेड बनाना चाहते हैं या तो फिर जो स्विंग को कैप्चर करना चाहते हैं तो वो लोग यहाँ पर ट्रेड किस तरह से कर सकते हैं। अभी देखो मार्केट यहाँ पर एक पॉजिटिव वे में जाना शुरू हो चुका है नीचे से सपोर्ट लेकर के, ठीक है। तीनों ब्रेकर कैंडल बनी है, लेकिन ये दोनों ब्रेकर कैंडल सस्टेनेबल है ही नहीं, क्योंकि इनकी बॉडी से ज़्यादा बड़ी इनकी विक है। इस कैंडल को आप ग्रीन मान सकते हो, पर ये ग्रीन कैंडल है नहीं, ये निगेटिव कैंडल है, क्योंकि मार्केट गैप अप खुला, इस वजह से प्रीवियस डे से प्राइस ऊपर रही, इसलिए ये ग्रीन तो आपको नज़र आ रही है। लेकिन अगर इसकी विक के ऊपर नज़र मार कर रहे हैं हम लोग देखें तो विक के ऊपर ज़्यादा बड़ी विक ऊपर नज़र आ रही है। इसका मतलब है यहाँ पर सेलर्स का प्रेशर ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन जो नीचे यहाँ पर बैठे हुए हैं ना, पुट को सॉरी यहाँ पर पुट के जो सेलर बैठे हुए हैं या फिर बायर जो बैठे हुए हैं वो भी यहाँ पर अच्छे खासे स्ट्रांग है, क्योंकि मार्केट को वो नीचे आने नहीं दे रहे हैं इतना बड़ा प्रेशर होने के बावजूद भी। तो अब नेक्स्ट डे कल के दिन की जो कैंडल थी, यानी कि फ्राइडे वाली, फ्राइडे वाली को देखेंगे तो फ्राइडे वाले दिन लगभग सब कुछ बराबर ही रहा। प्राइस जहाँ पर खुली है उससे थोड़ा सा नीचे जा कर के क्लोज किया है। मार्केट ने अपना हाई लगाया था 44,504 का और नीचे मार्केट जो लो लगाया था वो था 44,249 का। अब बीच में ही मार्केट क्लोज होगी, दोनों तरफ विक सेम है, यानी कि दोनों तरफ से प्रेशर सेम है। अब यहाँ पर से जब दोनों तरफ से प्रेशर सेम पड़ रहा है, अब एक चीज़ को समझो, छोटा सा कॉमन सेंस की चीज़ है कि मार्केट डाउन साइड में चलती चली आ रही थी और इतना बड़ा गैप खुला। अब ये जो गैप था, ये गैप भी तो फिल होना ज़रूरी था। चलो ये गैप फिल हो चुका है। अब अब ये जो ग्रीन कैंडल है इसमें देखो यहाँ पर से सेलर्स का प्रेशर काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है इस विक के ऊपर, क्योंकि इतनी बड़ी विक इसमें नज़र आ रही है और यहाँ पर एक सपोर्ट भी स्ट्रॉन्ग है। अब इन दोनों चीज़ों को नज़र में रखते हुए कल के दिन की यानी फ्राइडे की कैंडल को देखो <clears throat> तो यहाँ पर जो बायर्स थे स्ट्रॉन्ग थे, लेकिन सेलर्स ने भी खूब प्रेशर लगा के इसको नीचे किया है, यानी सेलर्स का भी प्रेशर ज़्यादा है। अब इस कैंडल में देखो सेम टू सेम विक दोनों तरफ की, बीच में प्राइस। इसका मतलब यह है कि जितने बायर्स उतने ही सेलर्स, यहाँ पर क्वांटिटी दोनों की लगभग लगभग में बराबर आ चुकी है। अब यहाँ पर इसी रेंज में मार्केट एक दिन और दो दिन बिता दे, उसके बाद में फिर मार्केट में देखना होगा कि बायर्स ज़्यादा है या सेलर्स ज़्यादा हैं। मुझे लग रहा है इस टाइम पर इस प्रीवियस डे को यानी थर्सडे वाले दिन को देख करके कि मार्केट में सेलर्स ही ज़्यादा होंगे, और मार्केट का सपोर्ट टूटेगा। ये मेरा प्रिडिक्शन नहीं है, ये मेरी एक एक्सपीरियंस के थ्रू मैं एक बात बता रहा हूँ, ये कोई टेक्निकल एनालिसिस का टर्म नहीं है। टूटने को सब रेजिस्टेंस भी टूट सकता है और सपोर्ट भी टूट सकता है। तो हमें ये प्रीवियस डे का हाई लो ज़रूर मार्क करके रखना चाहिए और इसी के अकॉर्डिंग हमें ट्रेड बनाना चाहिए। अगला जो रेजिस्टेंस हमारा निकल करके आएगा, फिलहाल अभी जो रेजिस्टेंस है वो है आपका ये वाला लेवल 44, एक मिनट, अभी जो हमारा रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो रेजिस्टेंस यही है नॉर्मली जो अभी मार्केट का हाई है। लेकिन अगर इस रेजिस्टेंस को मार्केट तोड़ता है तो इस रेजिस्टेंस को तोड़ने के बाद जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस मार्केट का बनेगा वो बनेगा 44,685 का। और सपोर्ट तो ये है ही जो प्रीवियस सपोर्ट है 44,235 का। तो इस ड्यूरेशन में आप अपने ट्रेड्स को बना सकते हो, यानी बॉटम पे परचेज कर सकते हो। अगर बॉटम नहीं टूट रहा है, यानी कि ये सपोर्ट नहीं टूट रहा है, तो यहाँ पर कॉल साइड को बाई कर सकते हो और अपने ट्रेड को अच्छा खासा यहाँ पर होल्ड करके ला सकते हो 44,700 के लेवल के आसपास तक। ठीक है, ये हो गया एक ब्रॉड व्यू। पर अगर 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर हम लोग चलें तो यहाँ पर हमें एक चीज़ नज़र आएगी जो कि है ट्रेंड लाइन। ठीक है, ये इंट्राडे ट्रेड के लिए मैं देख रहा हूँ। अब अब पोजिशनल ट्रेड का हम लोग देख चुके हैं, अब देखेंगे इंट्राडे में हम लोगों को किस तरह से परफॉर्मेंस करनी है और मार्केट का सेंटीमेंट क्या बन करके नज़र आ रहा है और क्या हो सकता है मार्केट में। तो बेसिकली ये देखो, ये ट्रेंड लाइन बन करके मार्केट की एक निकल करके आ रही है। थोड़ा सा एक्यूरेट कर लेता हूँ मैं इसे। ये देखो, देखो अब यहाँ पर देखने वाली चीज़ ये है कि इस ट्रेंड लाइन को मार्केट कितना अच्छे से रिस्पेक्ट कर रही है। मार्केट इसके अंदर आती है, अपने बॉटम को टच करके फिर से एक बार अपने रेजिस्टेंस के लिए जाती है, फिर उसके बाद अपने बॉटम पर आकर के अपने रेजिस्टेंस के लिए जाती है, फिर एक बार बॉटम पर आके अपने रेजिस्टेंस के लिए जाती है। अब ये देखो नीचे, यानी कि यहाँ पर ये जो पैटर्न बन रहे हैं ना, ये हायर हाई और हायर लो के पैटर्न बन रहे हैं, वो सॉरी हायर लो के और लोअर हाई के पैटर्न यहाँ पर बन रहे हैं। अब ये देखो, ये लोअर लो है, ये उससे भी लो है, ये उससे भी लो है, तो ये लोअर लो बनते चले जा रहे हैं। अब ये हायर लो बनेगा क्योंकि प्रीवियस वाले से ये हाई लो है। अब यहाँ पर देखो और लो है, और ज़्यादा लो है, ये देखो और भी ज़्यादा लो है, तो यहाँ पर हायर हाई के और हायर लो के लोअर लोस के पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं। तो चलो ठीक है, मार्केट का डाउन साइड तो नज़र हम लोगों को आ रहा है एक ब्रॉड व्यू में, पर यहाँ पर ट्रेड इंट्राडे में हम लोग किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं और मार्केट हमें यहाँ पर किस तरह से ट्रेड दे सकती है, हम लोग ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखेंगे। देखो मार्केट ना <clears throat> अपने टॉप पर है, अब यहाँ से मार्केट क्या होती है, जब भी देखो यहाँ पे टॉप पे आई मार्केट, जब भी ऊपर के लेवल पर आई है मार्केट, जब भी यहाँ पर ऊपर के लेवल पर आई है तो वापस नीचे ज़रूर एक बार यहाँ पर डिप मारी है मार्केट ने। अब वो धीरे धीरे मारी है या एक दो दिन बीच में बिताए फिर, लेकिन मार्केट का जो यहाँ पर से सेंटीमेंट रहा है ना वो डाउन साइड का ही रहा है। तो पोजीशन भी बना सकते हो, पूरा वीक होल्ड कर सकते हो, यहाँ तक के लेवल के लिए मार्केट तो आएगा ही आएगा। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर देखने वाली ये भी बनती है कि अगर देखो तो यहाँ पर कितनी बार रेजिस्टेंस बन चुका है, एक बार बन चुका है। अब ये भी रेजिस्टेंस की तरह आप लोग गिन सकते हो, लेकिन अगर परफेक्ट गिनना है तो दो बार तीन बार यहाँ पर रेजिस्टेंस बन चुका है, तीन चार बार, यानी कि ये ट्रेंड लाइन कई बार यहाँ पर रिटेस्ट हो चुकी है। जब भी कोई ट्रेंड लाइन ज़्यादा बार रिटेस्ट होती है तो वो वीक हो जाती है। अब वही उसी तरह से यहाँ पर सपोर्ट को अगर देखेंगे तो एक बार, दो बार और तीन बार यहाँ पर सपोर्ट भी ले चुका है मार्केट, यानी कि अब आपको अब ये ट्रेंड लाइन दिख रही है, लेकिन जो सेलर्स बैठे हैं, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो स्मार्ट मनी है ना, वो यहीं पर ट्रेड करना कब का स्टार्ट कर चुके हैं। अब इसी एक ट्रेंड लाइन पर बार बार बाइंग हो रही है और इसी एक ट्रेंड लाइन पर बार बार सेलिंग हो रही है। तो एक ना एक टाइम मार्केट में ऐसा आता है जब दोनों का इंटरेस्ट हो जाता है ख़त्म, यानी कि जो यहाँ पर सेल कर रहे हैं उनका भी इंटरेस्ट और यहाँ पर जो बाई कर रहे हैं उनका भी इंटरेस्ट हो जाता है ख़त्म। तो ऐसे में जब दो तीन बार यहाँ पर मार्केट सपोर्ट और रेजिस्टेंस बना लेती है तो ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देती है। अब देखना यह है कि इस वीक ये ट्रेंड लाइन मार्केट तो देखो अगर ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट नहीं करेगी तो सीधी सी बात है यहाँ पर मार्केट ब्रेकआउट देगी, ब्रेकडाउन नहीं देगी नीचे आकर के, क्योंकि उतना ज़्यादा डाउन साइड मार्केट के जाने का सेंटीमेंट नहीं है। मार्केट अगर ब्रेकडाउन यहाँ पर, सॉरी ये आपका ब्रेकडाउन, बार बार मैं ब्रेकडाउन कह रहा हूँ, मार्केट का व्यू देखो ये है, सीधी सी बात है, मार्केट ट्रेंड लाइन कई बार यहाँ पर देख रहे हो, कई बार रेजिस्टेंस ले चुकी है। तो मार्केट यहाँ पर अगर ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट नहीं करती है तो हमें एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। लेकिन ये ब्रेकआउट हमें ये देखना होगा कि मतलब जैसे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आप ट्रेड कर रहे हो ना, तो कम से कम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर ये ब्रेकआउट सस्टेन करे, तभी हम लोग ट्रेड बना सकते हैं कॉल का, वरना यहाँ पर कॉल में हम लोग फंस भी सकते हैं, ट्रैप भी हो सकते हैं, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन हमें दिख रही है। इसका मतलब है कि सेलर्स इसे पहले से देखे बैठे हैं, स्मार्ट मनी इसे पहले से देखे बैठी है, और स्मार्ट मनी अच्छे से जानती है कि यहाँ पर जभी ब्रेकआउट का इंतज़ार कर रहे होंगे छोटे रिटेलर्स बैठ करके, एक ज़रा सी कैंडल अगर उन्होंने यहाँ पर दिखाई तो पता नहीं कितने यहाँ पे करोड़ों अरबों रुपए की एंट्री बन जाएगी इस ब्रेकआउट के ऊपर, और फिर वो क्या करेंगे, मार्केट को धड़ाम से नीचे गिरा देंगे, सबके एसएल खा करके पैसा लेके निकल जाएंगे।
तो हमें स्मार्ट मनी से दो कदम और ज़्यादा स्मार्ट रहने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर कम से कम ये हम लोग जल्दबाजी में यहाँ पर ट्रेड नहीं बनाएंगे। ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर हम लोग काम तो ज़रूर करते हैं, लेकिन यहाँ पर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर मार्केट अगर सस्टेन करता है, किस तरह से सस्टेन करेगा वो भी मैं बता रहा हूँ। पंद्रह मिनट की तो कैंडल का ब्रेकआउट होगा ही, लेकिन अगर इसे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे <clears throat> तो मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाके यहाँ पर थोड़ा सा डाउन साइड में फिर आएगा। उसके बाद में अगर यहाँ से फिर से एक बाइंग आती है तब हम लोग यहाँ पर अपनी एंट्री बना सकते हैं, और उससे पहले हम लोग यहाँ पर अगर एंट्री बनाएंगे तो ट्रैप होते हुए दिखेंगे। आप जब भी यहाँ पर ब्रेकआउट होगा तो इसी तरह का होगा, या तो फिर अगर बहुत बड़ी कैंडल बनती है तो एंट्री बना लेना, क्योंकि अगर बड़ी कैंडल बनती है और वॉल्यूम के इंडिकेटर में यहाँ पे वॉल्यूम अच्छा खासा आता है तो फिर मार्केट कुछ रिटेस्ट विटेस्ट यहाँ पर नहीं बनाने वाला, सरसराता हुआ मार्केट निकल जाएगा ऊपर और हमारी एंट्री छूट जाएगी। लेकिन रिस्क की एंट्री नहीं लेंगे, छोटे स्टॉप लॉस के साथ ही एंट्री लेंगे। पता चला यहाँ पर इतनी बड़ी कैंडल बन गई तो इतना बड़ा हम लोगों का स्टॉप लॉस बन गया, तो इतना बड़ा एसएल लेना यहाँ पर बेवकूफ़ी, एंट्री छूट जाए छूट जाने दो, मार्केट कहीं भागी नहीं जा रही, फिर और कुछ ट्रेड मिलेगा तो वो देखेंगे। दूसरा सेंटीमेंट ये है मार्केट का कि अब मार्केट यहाँ पर से नीचे आए। अब कैसे आए, उसके पीछे का लॉजिक ये है कि ये जो प्रीवियस सपोर्ट बना हुआ है ना, ये वाला, ये है प्रीवियस सपोर्ट, यानी forty four thousand three ninety three hundred के आसपास का लेवल। एक बार डेटा चेक कर लेता हूँ इंट्राडे के लिए कि डेटा क्या कह रहा है। डेटा के ऊपर अगर नज़र मारेंगे आकर के तो यहाँ पर 44,500 के आसपास एक लाख चौरानबे हज़ार के आसपास ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर जनरेट नज़र आ रहा है। यानी कि ये 500 का जो लेवल है ना, ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। और यहाँ पर 300 के ऊपर अगर देखें, ये 500 ऊपर से ये 300 पर हम लोग देखें तो एक लाख सत्तावन हज़ार अच्छी खासी यहाँ पर पोजीशंस हैं मार्केट में जो पूरे वीक के लिए है। तो ये दोनों 300 और 500 दोनों एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहे हैं। अब देखना यह है कि 500 के आसपास मार्केट क्या कर रहा है और 300 के आसपास। तो इसको देखने के लिए हम लोग चलेंगे अपने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर, थोड़ा सा ब्रॉड व्यू ले लेते हैं। अब इंट्राडे की बात अगर करते हैं तो उसके लिए इस ट्रेंड लाइन को भी हटा देते हैं फिलहाल। अभी आप ड्रॉ करना चाहो अपने चार्ट पर ड्रॉ कर सकते हो। देखो बेसिकली यहाँ पर कुछ भी अभी करने वाला है नहीं। जो 40,300 के आसपास का लेवल हम लोगों ने वहाँ पर देखा था वो ये लेवल है, ठीक है, ये पूरा एरिया है, ये देख रहे हो।
कहाँ से कहाँ तक एरिया है? ये एरिया आपका 44,300 से लेकर 260, 44,260 यानी 40 पॉइंट का पूरा एक ये रेंज है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अब मार्केट में पुट साइड की एंट्री कैसे बनेगी वो भी हम लोग देखेंगे। उससे पहले 500 के आसपास का हम लोग यहाँ पर अगर देखते हैं जो रेजिस्टेंस है, तो 500 का लेवल तो यहाँ पर है, लेकिन रेजिस्टेंस हमारा जो चार्ट के ऊपर नज़र आ रहा है ना वो यही है, देख रहे हो। <clears throat> इसे बड़ा ड्रॉ करेंगे, ये एरिया क्यों करेंगे, वजह है, देखो लॉजिक है। यहाँ पर मार्केट ने इतना बड़ा हाई लगाया था, लेकिन नेक्स्ट हाई यहाँ पर लो हो गया, ठीक है। तो ट्रैपिंग से बचना है तो आपको बड़े एरिया ये बनाने पड़ेंगे, ये पूरी जोन है। बहुत जल्द मैं प्राइस एक्शन की एक वीडियो लेकर के आने वाला हूँ आप लोगों के लिए, जिसमें मैं इस सप्लाई जोन और डिमांड जोन के कॉन्सेप्ट के ऊपर बिल्कुल डीप में जाके बात करूँगा, जो आपको सिर्फ और सिर्फ पेड कोर्स में सिखाया जाता है। वो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब के ऊपर लेके आने वाला हूँ। वैसे मेरी एक सीरीज़ चल रही है प्राइस एक्शन की, वही पेड टॉपिक जो आपको पेड कोर्सेज में मिलते हैं यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल नहीं है, वो सारी चीज़ें मैं उसमें समझाता हूँ। और आपने अगर वो नहीं देखा तो आई बटन में लिंक दे दूँगा, जा कर के चेकआउट ज़रूर करना। अभी की सिनेरियो इंट्राडे में देखेंगे तो देखो प्राइस सीधी सी है, यहाँ पर खुलती है डाउन, यहाँ पर सपोर्ट बना के मार्केट ऊपर गई, फिर नीचे आई, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। हम लोगों ने ओपन इंटरेस्ट का डेटा देखा ऑप्शन चेन के ऊपर, उसके बाद फिर प्राइस यहाँ से ऊपर गई और अब प्राइस को नीचे आना है। अब देखना यह है कि मार्केट गैप डाउन खुलता है या गैप अप खुलता है, और कितना गैप अप खुलता है, और अगर गैप डाउन खुलता है तो कितना गैप डाउन खुलता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि मार्केट गैप डाउन खुले तो इस लेवल के नीचे खुल जाए, गैप अप खुले तो इस लेवल के ऊपर खुल जाए, तो हमारी यहाँ पर की सारी एनालिसिस धरी की धरी ही रह जाए। ऐसा अक्सर करके होता है, पर हम लोग इन चीज़ों को भी देखेंगे। यहाँ पर देखो मार्केट अगर इसी रेंज में खुलता है साइडवेज, जो कि चांस हाई है, तो अभी के टाइम पर मैं ये बता रहा हूँ आपको यहाँ पर पुट बाई करना है और यहाँ पर कॉल बाई करना है, क्योंकि मार्केट इसी रेंज में कम से कम एक दिन और बिताने को तैयार खड़ी है। कॉल साइड में भरपूर एंट्री फुल क्वांटिटी के साथ तब बनाएंगे जब यहाँ पर एक अच्छा खासा हमें ब्रेकआउट होता हुआ मिलेगा। और दूसरी चीज़, ये ट्रेंड लाइन भी एक आ रही है, तो ट्रेंड लाइन के ऊपर ही हम लोग देखेंगे, और ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं, हम लोग बेसिकली इस लेवल के ऊपर देखेंगे ब्रेकआउट को। यानी 15 मिनट मैंने जो बोला था ना, अब 15 मिनट का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा होगा। देखो ये ट्रेंड लाइन आ रही है ना, अब ब्रेकआउट मान लो यहाँ पर ट्रेंड लाइन का होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि ब्रेकआउट हो गया, प्राइस यहीं से रिवर्स होके भी नीचे आ सकती है और फिर इस, इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट की तरह भी ले सकती है, ये भी तो हो सकता है मार्केट में। इसीलिए मैं 15 मिनट की बात कर रहा हूँ। 15 मिनट में मार्केट सस्टेन करता है तो अच्छी बात है, नहीं तो नहीं है, वो ब्रेकआउट हम लोग नहीं मानेंगे।
तो <clears throat> अब अगर मार्केट ये अपना सपोर्ट तोड़ती है तो हम लोग पुट साइड की एंट्री बनाएंगे, रेजिस्टेंस तोड़ती है तो पुट साइड वो कॉल साइड की एंट्री बनाएंगे फुल क्वांटिटी में। लेकिन जब तक मार्केट इसी रेंज में रहती है तो हम लोग यहाँ पुट बाई करेंगे, यहाँ कॉल बाई करेंगे, छोटी क्वांटिटी से यहाँ पर एग्जिट कर देंगे, पुट यहाँ पर से कॉल बाई करके यहाँ एग्जिट कर देंगे, यहाँ पुट बाई करके यहाँ एग्जिट कर देंगे। छोटा सा कॉन्सेप्ट है बेसिकली। और इसके अलावा अगर मार्केट मान देखो गैप अप अगर खुल जाती है बाई चांस, तो हम लोग यहाँ पर जो टारगेट अपना निकाल के रख लेंगे पहले से ही, हमारा टारगेट जो होगा वो बनेगा ये वाला लेवल। ये वाला लेवल देख रहे हो, मार्केट ने यहाँ पर बहुत ज़्यादा समय बिताया है, रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग लिया है यहाँ पर, तो ये लेवल हमारा एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है जो कि है forty four thousand seven hundred thirty four से लेकर के 708 तक। तो ये लेवल जो है ना, ये हमारा नेक्स्ट टारगेट बनने वाला है। और अगर सपोर्ट टूटने की बात करें तो सपोर्ट अगर टूटेगा तो मार्केट यहाँ पर सपोर्ट नहीं बनाएगा। मार्केट का ये जो गैप फिलिंग का एरिया अभी बाकी है ना, यहाँ पर ये देख रहे हो, तो मार्केट गैप फिल ज़रूर करेगा और अपना जो यहाँ पर सपोर्ट है वो बनाएगा आकर के इस लेवल को। ये लेवल देख रहे हो, ये लेवल है सपोर्ट का, यानी कि एक मिनट 43,996 से लेकर के 43,962 का लेवल, ये हमारा बनेगा नेक्स्ट सपोर्ट और ये हमारा है नेक्स्ट रेजिस्टेंस। इन लेवल्स को नोट डाउन कर लो या तो ड्रॉ कर लो अपने चार्ट के ऊपर जा करके। और जब तक कि मार्केट इस रेंज में रहता है तो हम लोग यहाँ पर अपोजिट ट्रेड बना के ही प्रॉफिट निकाल सकते हैं। यानी कि यहाँ पर आएगा मार्केट ऊपर के लेवल पर तो पुट बाई करेंगे और नीचे के लेवल पर आएगा तो कॉल बाई करेंगे, जब तक इस रेंज को तोड़ता नहीं है मार्केट। ठीक है, तो I hope कि आपको पूरी एनालिसिस समझ में आई हो। जो पोजिशनल ट्रेड बनाना चाहते हैं उनके लिए पोजिशनल ट्रेड भी मैंने यहाँ पर बता दिया, और जो इंट्राडे करना चाहते हैं तो एक ब्रॉड व्यू से लेके स्मॉल व्यू तक की ट्रेंड लाइन से लेकर के सपोर्ट रेजिस्टेंस और टारगेट सब कुछ मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो और ये लेवल्स आपके काम आए और कल के दिन आप इन लेवल्स को यूज़ करके एक मार्केट में अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाएँ। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और जो आपके दोस्त ट्रेडिंग करते हो उन तक के वीडियो को ज़रूर शेयर करना ताकि उन तक के भी ये लेवल्स पहुंच सकें। और बाकी प्लेलिस्ट जाके देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो मेरी प्राइस एक्शन सीरीज़ की। बने रहना इसी तरह से चैनल के ऊपर। धन्यवाद, मैं मिलूंगा आपसे किसी और वीडियो में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।